Hello friends, welcome to my channel. आज मैं Bachcho Ke Liye Do Rang Ka Bahot Sundar Design लेकर आई हूँ। आप इस डिज़ाइन को बच्चों के स्वेटर में, बच्चों के कार्डिगन में, हर प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये दो रंग का बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। ये आठ सिलाई का डिज़ाइन है। हमें चार सिलाई, चार चार सिलाई बनानी है। चार सिलाई हमने वाइट से बनाई है, फिर चार सिलाई पिंक से बनाई है। इस तरह से एक रंग से हमें चार सिलाई बनानी है। इस तरह से ये आठ सिलाई का डिज़ाइन है। और हमें जो फंदे चाहिए इसके लिए वो हमें फोर मल्टीपल के फंदे चाहिए। फोर मल्टीपल करने के बाद तीन फंदे एक्स्ट्रा चाहिए होते हैं। इस तरह हमें फंदे चाहिए। और ये हमारी सीधी साइड है डिज़ाइन की और ये रॉन्ग साइड है। रॉन्ग साइड इस तरह से नज़र आएगी, सीधी साइड इस तरह से। ये आठ सिलाई का डिज़ाइन है। चार चार सिलाई बनानी है हमें एक रंग से। चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने इसमें फिफ्टीन फंदे लिए हैं। फोर मल्टीपल करने के बाद हमने तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। अब ये हमने ब्लू कलर से फंदे डाले हैं इसमें और दो सिलाई उल्टे उल्टे की बनाकर एक लाइन बना ली है। अब यहाँ पर हम कलर चेंज करने, अब हमें यहाँ पर कलर चेंज करना है। अब हम दूसरे रंग की ऊन लगाएंगे, क्रीम कलर की। और अब ये हमारी फर्स्ट रो है, सीधी साइड। अब यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट रो। तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे सेकंड कलर की ऊन से। वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे। आखिर में तीन फंदे बचे हैं हमारे पास, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू थ्री। ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए इस तरह से। अब ये हमारी सेकंड रो है, उल्टी साइड। अब ये सभी फंदे हमें सीधे बुनने हैं। जो फंदे हमें बुने हुए हैं वे उल्टे बुनने हैं और जो स्लिप किए हैं उनको हमें फिर से स्लिप करना है।
सेकंड रो, तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे। वन, टू, थ्री, एक फंदा स्लिप करेंगे। जो हमने पहली सिलाई पर स्लिप किया था उसे फिर से स्लिप करेंगे। फिर से तीन फंदे बुनेंगे उल्टे। वन, टू, थ्री, फिर से फंदा स्लिप करेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे, फिर से फंदा स्लिप, आखिर का फंदा, आखिर में तीन फंदे हैं, तीनों को उल्टा बुनेंगे। अब ये सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब ये तीसरी सिलाई है हमारी सीधी साइड। ये हमें उसी तरह से बुननी है जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी। तीन फंदे सीधे बुनेंगे। वन, टू, थ्री, एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर से तीन फंदे सीधे। वन, टू, थ्री, एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर से तीन फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप, आखिर के तीन फंदे सीधे बुनेंगे। ये हमने तीन सिलाई पूरी कर दी। अब ये उल्टी साइड है, फोर्थ रो। अब इसमें हमें जो फंदे बुन के लिए थे उन फंदों को हम सीधा बुनेंगे और जो फंदे स्लिप किए थे उनको फिर से स्लिप ही रखेंगे। उन फंदों को हम स्लिप करेंगे और इन फंदों को हम सीधा बुनेंगे। इस तरह से ये पूरी सिलाई के फंदे सीधे बुनेंगे। तीन फंदे सीधे बुनेंगे। वन, टू, थ्री, ये तीन फंदे सीधे हो गए। ऊन आगे करेंगे अपनी तरफ, फंदा स्लिप करेंगे, फिर से ऊन पीछे करेंगे। देखिए इस तरह से। अब ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे। वन, टू, थ्री। अब फिर से ऊन आगे करेंगे अपनी तरफ, इस फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से ऊन पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे। वन, टू, थ्री, फिर से ऊन आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, ऊन पीछे, आखिर के तीन फंदे बचे हैं, तीनों को सीधा बुनेंगे। वन, टू, थ्री। ये हमारी चार सिलाई कंप्लीट हो गई। ये देखिए चार सिलाई पूरी हो गई है। अब ये हमारी पांचवी सिलाई है। चार सिलाई हमने क्रीम कलर की ऊन से बुनी है। अब चार सिलाई हमें फिरोजी रंग से बनानी है।
अब हम ऊन चेंज करेंगे। अब हम एक फंदा सीधा बुनेंगे सेकंड ऊन से। अब हमें ये बीच का फंदा स्लिप करना है, जो हमने तीन फंदे सीधे बनाए हैं। ये तीन फंदे हैं हमारे पास शुरू में। एक फंदा हम इसे बुनकर लेना है हमें। इस फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर ये बीच के तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर इस फंदे को स्लिप करेंगे, फिर ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे। इस तरह से हमें डिजाइन एडजस्ट करना है। एक फंदा सीधा बुनते हैं, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे और ये तीन बीच के फंदे हैं, एक ये है बीच का फिरोजी, दो साइड के, इन तीनों को हम सीधा बुनेंगे। वन टू थ्री। अब एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे बचे हैं आखिर के, एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। इस तरह से ही हमारी पांचवी सिलाई पूरी हो गई। अब ये हमारी छठी सिलाई है रॉन्ग साइड। एक फंदा शुरू का हम उल्टा बुनेंगे इसको, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री, फिर एक फंदा स्लिप, तीन फंदे उल्टे, स्लिप फंदा किया, आखिर का फंदा उल्टा बुन लिया। ये हमारी छठी सिलाई भी पूरी हो गई। ये सातवीं सिलाई है सीधी साइड, इसको भी इसी तरह से बुनेंगे हम। इस फंदे को सीधा बुनेंगे, इस फंदे को स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, आखिर का फंदा सीधा। ये हमारी सात सिलाई पूरी हो गई। अब ये हमारी आठवीं सिलाई है रॉन्ग साइड, इसको अब हम इसी तरह से बुनेंगे, इन फंदों को सीधा बुनेंगे, लेकिन जो फंदे हमने स्लिप किए थे उनको हम फिर से स्लिप ही करेंगे।
एक फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन आगे करेंगे अपनी तरफ, इस फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से ऊन पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे। वन टू थ्री, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप, ऊन पीछे करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे। वन टू थ्री, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप, ऊन पीछे करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे। टू थ्री, ऊन आगे, एक फंदा स्लिप, आखिर का फंदा सीधा बुनेंगे। ये हमारी आठ सिलाई पूरी हो गई। ये देखिए आठ सिलाई हमारी पूरी हो गई है और हमारा छोटा सा डिजाइन भी बनकर आ गया है। आठ सिलाई पूरी होने पर हम फिर से ये इन आठ सिलाई को रिपीट करेंगे। फिर से हम ऊन चेंज करेंगे, ये फिर से हम रिपीट करेंगे। इस ऊन से तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। अब देखिए ये फिर से ये बीच का फंदा हम स्लिप करेंगे और इन तीन फंदों को सीधा बुनेंगे। इस तरह से ये हमें बार बार रिपीट करने हैं। एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, आखिर के तीन फंदे बचे हैं, तीनों को सीधा बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें बार बार आठ सिलाई रिपीट करनी है। ये देखिए आठ सिलाई बार बार रिपीट करने पर ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनकर आया है। आठ सिलाई का डिज़ाइन है। चार सिलाई हमने एक कलर से बनानी है, फिर चार सिलाई दूसरे कलर से बनानी है। इस तरह से हमें चार चार सिलाई बनानी है। आठ सिलाई का डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, बच्चों की कार्डिगन में और बच्चों की जैकेट में किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई करें, बहुत ही सुंदर बनकर आएगा। अगर आपको मेरे डिज़ाइन पसंद आए हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।